शिश्ष ने गोतम बुद्ध वगवान से पूछा था कि आपने तो भूत कुछ प्राप्त किया है, सब कुछ जाना है, थोड़ा हमें भी बतलाईए, तो बुद्ध कहते हैं कि जितना भी मैंने जाना है, उसरफ ऐसे ही है, जैसे प्रत्वी में से कोई एक कन को मैंने जान लि हो, यह अनन्त को, यह परमेश्वर को कोई नहीं जान पाया है, यह अनन्त है, अखंड है, अचेद है, अभीद है, अध्वैतम अच्छुतम अनादिम अनन्त रूपम, आध्यम पुरान पुरुसम नवयोवनम्च वेदे सु दुरलभम, आध्यम अत्म भागतो, गुविंदम अधि पुरुसम तमावं बजामी वेदे सु दुरलभम, उन्हें जानने के लिए चलोगे, तो कभी नहीं जान पाओगे सु दुरलभम, वेदे सु दुरलभम, आध्यम अत्म भागतो, लिए आत्म भागतो यानि जो बगवान के परम प्रेमी भागते हैं आर्जुन जैसे उदव जैसे प्रलाद महाराज जैसे द्रू महाराज जैसे अधूर लब उनके लिए अधूरलब है उनको भ्रगवान को समझ पाना बड़ा सरल है क्यों प्रेम आत्म भक्तो क्योंकि प्रेम ही भगते हैं प्रेम बड़ी चीज़ है प्रेम से ही परमिश्र को जाना जा सकता है और कोई कारण नहीं है कि शास्त्रों से ज्ञान से ज्ञान से जानने की कोशिश करी तो व्यर्थ हो जाएगा भगवान को तो प्रेम से ही जाना जा सकता है प्रेम को ही भक्ति कहा है भक्ति विलोच नेन प्रेमान्यन चुरिता भक्ति विलोच नेन भक्ति भरे नेत्र होने चाहिए भक्ति के चक्ष तब उनको उनकी पहचान होती है जल्दी से पहचान होती है फिर उजर्रे जर्रे में नजर आते हैं जर्रे जर्रे में है जहांकी भगवान की किसी आँख वाले ने इसकी पहचान की वो छोटी-छोटी चिडियों में भी वो ही बसा हुआ है फूलों में उसी की गंद है, सूरिय में उनीका प्रकाश है, जल स्रोतों में जल में स्वाद वोई है, अगनी के रूप वोई है, वायू के इसपर्ष वोई है, आकाश में जो शब्द गुंसता है वो स्वेम भगवान ही है ये वहवान के कलाएं हैं, विभूतियां है, भगवान ने कहा कि वेदों में रिगवेद में हूँ, लेन कभी हम यह उठा के नहीं देखते हैं जल सुरोतों में गंगा में हूँ, आज वेग्यानी के इस नतीजे पर पहुँचेंगी, संसार के जितनी भी नदिया आएं, उनसे 25 गुणा अधिक ऑक्सीजन गंगा के जल में है, इसलिए उसका महत्व है यह विदेश के वेश्टन कंट्रीज के वेग्यान साइंटिस्ट ने इस बात को प्रूफ किया है लेकिन हमारे शास्त्र अनादी काल से कहते चले आ रहे हैं, कि यह गंगा, भगवान, विश्णु के चर्णों का धोया हुआ, जो चर्णा मृत है, वो जल है जो ब्रह्मा जी ने अपने कमंडल में रखा था और भागीरत के प्रार्थना करने पर उस में से कमंडल में से एक धार जमीन प्राही, वो गंगा है उसका मैत तो है, साइंटिस्ट तो इस चीज़ को नहीं पहचान सकेंगे, जान सकेंगे लिए उन्होंने जो अपनी यंत्रों से जो खोजबीन की है, उन्होंने पाया कि विश्व में जितनी भी नदिया है, उनसे 25 गुना अधिक ऑक्सीजन, जीने की शक्ती गंगा के जल में है इसलिए गंगा जल का बड़ा महत है और जब आदमी शरीर त्यागता है, तो गंगा जल उसको एक टपका डाल दो, तो तुरंती बिश्व बगवान की याद करता है कि बिश्व के चरणों से आई हुई है उसकी परमगती हो जाती है, अंतमतास हो गता भगवान की याद करते हुए शरीर छोड़िया है, तो धन हो जाता है उप्राणी यम्यम वापी स्मरं भावं त्यजत्यंते कलेवरं तम तमे वैती कौनते सदात अद्भाव भाविता हो अब्यास करेंगे जीवन भर, तभी भगवान की अंत समय में याद आती है और अंत समय में याद बनी रही भगवान की, तो निश्चित रूप से आप भगवान के धाम के वासी बन सकते हैं, वैकुंट के वासी बन सकते हैं केवल कहने मातर से नहीं कि पिता जी का स्वर्गवास हो गया, या वेकुंट सिदार गए, कहने से नहीं, कहने से काम नहीं चलता, हो ता आत्मा को तसलिद देने के लिए बोलते हैं ऐसे, या उनको गए हुए प्राणी का सम्मान करने के लिए बोलते हैं ऐसे, सीधा नहीं बोलते की मेरा बाप मर गया बोलते हैं स्वर्गवास हो गया चिठियों में लिखते हैं पिता जी का स्वर्गवास हो गया है फलाने दिन बारुआ है जरूर पदारना हरी कृष्ण हरी कृष्ण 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 हरी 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 राम, हरी राम, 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 हरी यह परम रहश्मई महा मंत्र बहगtechn को रिजाने का इसके नामों का जिन्नों ने आस्वादन किया है उनको यह प्रभाव मालूम है यह हमारी आत्मा को, हमारी भावना को निखारने के लिएiding बहुत बलशाली मंत्र है क्योंकि स्वैम भगवान की पवित्र नाम इसमें है Holy Names of God पवित्र नाम ही आपको पवित्र कर सकते हैं बागी तो कोई जरिया नहीं है जिक कपड़े में मेल जमा हो तो साबुन चाहिए तो तुरंत साफ और उज्वल हो जाता है Sunlight साबुन हो एकदम उज्वल हो जाता है ऐसे ही आपको कोई ऐसा पवित्र परम शक्तिवान नाम चाहिए जा भावना को उज्वल करे हमारे और हमारी भावना उज्वल होगी तब ही हम सुखी होंगे ये कभी नहीं भूलना हम जितनी गंदी भावना के होंगे उतने ही हम दुख में होंगे, पूरी तरह, पेन, एंग्जाइटीज, काम, क्रोध, मद, मोह, मतसर, लाल, ये सब हमको सताएंगे, चारतों से घेरेंगे, ये छे दुश्मन कहा इनको, सडरी पूफ, ये सबसे बड़े दुश्मन है, हमारा पतन करने के लिए, हमको राश करने, हमारा हराश करने के लिए, हमको नरक तक लिए जाने के लिए, इनसे बचना चाहिए, यहाँ पर तीन गुणों का सत्रवे अध्याय में भगवान स्री कृष्ण ने बहुत विशेज जोर दे करके अरजिन को कहा है, बोला है, ज्ञान उपदेश किया है, सरदा के भी से मिज़ाया, कि सरदा जो इरदे में होती है, सरदा का उदे होता है नाभी से, नाभी के इंदर से, इरदे में आकर कि इसका फूल खिलता है, सरदा बल्वती होती है, सरदा के बिना प्रेम उद्य नहीं होता पहले सरदा उद्य होती है सरदा में प्रेम रुपी फल पकते हैं सरदा ही नहीं है आपको बगवान के परती या किसी के परती तो प्रेम कैसे उद्य होगा पिर सरदा कैसे उद्य हो ये भी समझ लेना चाहिए क्योंकि सरद्धा उद्ध होने के लिए हमको तत्व ग्यान चाहिए तत्व ग्यान से हमारी भावना उज्वल होती है एक माँ अपने बाँ बेटे को पुत्र को छोटे बच्चों को बार-बार नाम ले लेके पुकारती है तो उनके प्रती बहुत इसने है पैदा हो जाता है जन्म के समय ना रहा हो लिए बच्चा दो साल का तीन साल का चार साल का आठ साल का डवलप जैसे जैसे बढ़ता है ऐसे ही और अधिक प्रेम बढ़ता है मा का क्यों? क्योंकि वो बार-बार उसके नाम ले लेके दिन में सौ बार पुकारती है अरे बेटे, अरे रामलाल, अरे कृशनलाल, अरे जो भी नाम रख दिया हो तो प्रेम उद्य होता है ऐसे कभी हम हरी को अब उनके नामों से पुकारते हैं तो हरी के प्रति हमारे इर्दे में प्रेम जागरी तो हता है प्रेम जागरी तो हता है तो फिर उनको जानने की कोशिश करते हैं जानने की कोशिश करते हैं भगवान को तो शास्त्रों को कॉंसल्ट करते हैं ज्ञान प्राप्त करते हैं गुरुजी के चरणों में बैठते हैं जिनको अनभव हो गया है रिलाजिशन हो गया है भगवान का आत्मा का साक्षातकार हो गया है भगवत साक्षातकार हो गया है ऐसे संतों के चरणों में जा उस इश्वर को पैचाना जाना वो ज्ञान उबदेश करता है। उनके वाक्यों में सर्द्धा पैदा होती है, गुरु के वाक्यों में। फिर उन वाक्यों से प्रभु में सर्द्धा पैदा होती है, परमिश्वर में सर्द्धा पैदा होती है। तवी तो भगवान स्री कृष्ण ने उब्देश किया तद्विधी प्रणी पातेन परीप्रशनेन सेवया उब्देख्षंती ती ज्यानम ज्यानिनस तत्व दर्शिना है अर्चुन तु मेरे किसी ऐसे भक्त की शरण में जा जो मुझे तत्व से जानता हो वो तुझे ग्यान उप्देश करेगा जिस ग्यान को प्राप्त करके तु मुझे जान लेगा तो ग्यान से भगवान को जाना जाता है, सरदा पैदा होती है, सरदा से प्रेम के हमकूर निकलते हैं, प्रेम के फल पकते हैं, ब्रक्ष पड़े, बेल फैलते हैं, प्रेम लता, प्रेम की बेल, मीरा बाई जैसे गाती है, अब तो प्रेम फैल गई, अब तो बेल फैल गई, आनंदफल होही मेरो तो गुरुधर गुपाल दीसरों न कोई अभी तो गुरु को भी गुपाल के भीतरि देख रही ही मीरा क्योंकि गुपाल के भीतरी सब हैं सारे कुरु समाहित थे ब्रहमा विश्णु समाहितula सारा विश्व ब्रह्मान समाइित है इसलिए तो अद्वत कहें के बोला भगवान को कि सब कुछ तो उसके अंदर ही है हम भी आप भी सारे पसूप पंची जल-तALाब-समुद्ण सब भगवान के अंदर है तो गुरु जी भी भगवान के अंदर ही है बारनी मीरा कहती है कि मेरो तो गिर्धर गोपाल दूसरों न कोई जाके सिर्पे मोर मुकुट मेरो तो पती सोही संतन धिंग बैठ बैठ लोकलाज खोई संतन के बीच में जाकर मेरा नाच ने लगी भगवान के गुणगान करने लगी तात मात भाई बंधू आपनों ना कोई मेरे तो गिर्धर गोपाल दूसरों ना कोई असमन जल सीच सीच अब तो छट पटाती है प्रभू से मिलने बहुत बियोगी नहीं बन गई भगवान के विरह में भगवान से मिलने के लिए मीरा का हिर्दय छट पटाने लगा तो छट पटाता है भगत मिलने को तो प्रेम के आशों मडते हैं मिलने के लिए कभी रुदन करता है कभी हंसता है महा भाव में चला जाता है मीरा भाई कहती है अस्वन जल सीच सीच प्रेम बेल बोई अब तो बेल फैल गई आनंद फल होई मेरो तो गिरदर गोपाल अरी मा मेरा तो गिरदर गोपाल है और दूसरा कोई नहीं है भगवान की शरण में आएए भगवान के पवित्र नामों का जाप कीजिए इस शरण मा आने का एक सीधा मार्ग है उन्हें कभी नहीं बिसार है बिसार ये उठते बैठते सोते जागते, नाते दोते, खाते पीते चलते फिरते, बच्चों को खिलाते कमाई करते कभी भगवान को नहीं बुलाई है भगवान आपके इरदे में आपके प्रते एक छोटे से छोटे भाव को भी भगवान पकड़ते मालूम है उनको, क्या आपक्या विचार कर रहे है आपके कर्मों के विचारों के साक्षी है पूरे विश्व के साक्षी भगवान है आत्मा के अंदर वो विशेस्ता है जो परमात्मा के अंदर है, परमीश्वर के अंदर है अंसरूप से जैसे सागर की बूंद में वोई गुण तत्व है जो सागर के अंदर है जैसे सागर सौल्टी है ऐसे यह बूंद भी सौल्टी है तरल है ऐसे ही हम बगवान के यह अंश है आत्मा है इसलिए गुण धर्म हमारा और हमारी प्यवर कॉंशेसनेस का भगवान से मिलता है एकदम लेन हम उस इस्तिति पर नहीं है हम प्यवरिटी को खोच चुके इसलिए भगवान को भी पहचानते नहीं और भगवान को तो दूर अपने आपको ही नहीं पहचानते और जीवन जीते हैं या तमोगुण में या रजोगुण में कोई-कोई संत सतोगुण में जीता है अपनी जीवन को कोई-कोई पुर्णा आत्मा सतोगुण में जीती है अपनी अपनी जीवन को नहीं सतोगुण सुखकारी है इसलिए तो भगवान ने देखो यहाँ पर कितना सुन्दर इसलोकों में इतीनों गुणों का वर्णन किया है आहार का चैप्टर रखा भगवान ने सत्रु अध्या के प्रारव में आहार भगवान ने क्यों रखा? क्योंकि यह मनुष्य यह प्राणी यह पंच्छी यह देवता यह देवियां यह ब्रह्मा बड़े बड़े सभी आहार के ही रूप है यह साड़ा हमारा शरीर यह आहार का ही स्वरूप है जो जो आहार हमने किया, खाया पिया, वो यह तो डवलप हुआ है चाहे वो मा के गर्व के अंदर कुछ आहार मिला हो या भार आने पर इस्तन पान करके मिला हो या बड़े होने पर अन, जैसा भी अन खाया हमने, अन खाया, वेजटेबल्स खाई, फ्रूट खाई, दूद पिया, माखन, मलाई खाई उसे से यह शरीर डवलप हुआ है तो प्रारम में टीचिंग देने वाली मा है, वो पहला गुरू है समाज का, यह शरीर का बच्चे का, अपनी बच्चे का मा गुरू है जैसे जैसे मा उसको खिलाती पिलाती है, बच्चा खाता है, पीता है, और बड़ा होता जाता है और उसकी भावना में, वो जैसा भी खिलाती है, वैसा जड़ पकड़ लेता है कि यही भोजन अच्छा है, मेरी माँ खिला दिये, इसमें दोश क्या है, शुद्ध दूद है गाय का, पनीर है, मक्षन है, घी है, मिस्री है, गन्य का रस है, सुंदर गेहूं की रोटिया है, बास्मति चावल है, खाखा के में, में शरीर खुश है परसन्नू, तो जो शुद्ध माँ होती है, वो सतोगुनी भोजन खुद भी करती है, अपनी पती को भी करवाती है, और अपनी बच्चों को भी करवाती है, तो उस परिवार के शरीर सतोगुन में प्रबल होते हैं, उनके भावना में, मन मस्तिस्क में, बुद्धी में, सतोगुन प्रब कि रजोगुन नीचे दबा रहता है, तमोगुन और भी बिल्कुल दब जाता है, सतोगुन दबा देता है लिए जिन घरों में बच्चों को वाइल एंटी फूड खिलाते हैं, बच्चपन से ही कैकडे का सूप पिलाओ गव के बच्चडे कटते हैं संसार में उचलते हुए, खिलाओ, कंचडे बिच्चु खिलाओ, मक्की मच्चर खिलाओ, टूना मचली खिलाओ, सूर, तीतर, कबूतर खिलाओ, जैसे जैसे खिलाओ, खिलाएंगे बच्चे को